Online class of uh, software engineering. Dear students, इस लेक्चर में हमने सॉफ्टवेयर पैराडाइम्स के मुतल्लिक जो है वो डिस्कस करना है कि सॉफ्टवेयर पैराडाइम्स का मतलब क्या होता है और इस टॉपिक से रिलेटेड जितने अहम पॉइंट्स होंगे वो भी हम इस लेक्चर में कवर अप करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले सॉफ्टवेयर पैराडाइम की डेफिनेशन को हम समझेंगे। Software paradigm refer to the methods and steps which are taken while designing the software. यानी कि सॉफ्टवेयर पैराडाइम्स का मतलब ये होता है, इसमें हम वो मेथड्स या प्रोसीजर्स समझ समझते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, या आप इसको इस तरह से समझ लें कि सॉफ्टवेयर पैराडाइम्स जो है ये इसका मतलब होता है मेथड्स, प्रोसीजर्स जिनको एडॉप्ट किया जाता है किसी भी सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन करते वक्त। ठीक है जी। सॉफ्टवेयर पैराडाइम का मतलब होता है स्टेप्स और प्रोसीजर्स या मेथड्स जिनका हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर को डेवलप करते हुए। अब इन मेथड्स में क्या चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है जी। There are many methods proposed and are in work today, but we need to see where in the software engineering these paradigms stand. यानी कि वैसे तो हमारे पास बहुत सारे मेथड्स मौजूद हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के हिसाब से इन मेथड्स में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं उनको आप अगर देखना चाहें तो इस डायग्राम में वाज़े करने की कोशिश की गई है। सॉफ्टवेयर पैराडाइम के अंदर मेजरली तीन चीज़ें डिस्कस की जा रही होती हैं। उनमें जो सबसे मेजर चीज़ है वो है आपकी सॉफ्टवेयर की डेवलपमेंट। अब डेवलपमेंट का मतलब है कि आप कोई सॉफ्टवेयर बना रहे हैं। अब सॉफ्टवेयर को डेवलप करते हुए दो चीज़ें आती हैं। ये देखें, ये जी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, ये इसका सर्कल आपको नज़र आ रहा है डार्क ग्रीन कलर में। अब डेवलपमेंट के अंदर दो चीज़ें हैं, प्रोग्रामिंग और डिज़ाइन। यानी कि डिज़ाइन यानी कि वो चीज़ जो यूज़र देख रहा है, ठीक है, जो ऑप्शंस, जो इंटरफेस यूज़र के सामने नज़र आ रहा है, और उस डिज़ाइन ने वर्क किस तरह से करना है, उन ऑप्शंस ने वर्क किस तरह से करना है, उसके लिए चाहिए हमको प्रोग्रामिंग।
तो प्रोग्रामिंग और डिज़ाइन ये दो चीज़ें शामिल होती हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के अंदर। ठीक है जी, इस डायग्राम को दिखाने का यहाँ पे मतलब ये है और वो लिखता भी है कि programming paradigm is a subset of software design paradigm. ये देखें, ये सॉफ्टवेयर डिज़ाइन के अंदर इस चीज़ को जो है वो रखा गया है। ठीक है जी, which is further a subset of software development, और इसी तरह से ये डेवलपमेंट का भी सबसेट बनता है। ठीक है, तो ये सबसेट वाला जो अपना पॉइंट है ये सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के हिसाब से इसको बताया जा रहा है कि ये जी आपके सामने एक सेट है, इसको हम कह रहे हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट। इसके अंदर दो सबसेट हैं, एक सॉफ्टवेयर डिज़ाइन और एक प्रोग्रामिंग। जो सॉफ्टवेयर का डिज़ाइन है ये सबसेट है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का, और इसी तरह से प्रोग्रामिंग भी सबसेट है सॉफ्टवेयर की डेवलपमेंट का। इसके अलावा जो प्रोग्रामिंग है वो सबसेट है किसका, सॉफ्टवेयर डिज़ाइन का, क्योंकि ये देखें उसके सेट के अंदर उसका ये जो है एरिया आपको दिखाया जा रहा है। अब मज़ीद इसको एक्सप्लोर कर रहा है कि software development paradigm, this paradigm is known as software engineering paradigm where all the engineering concept pertaining to the development of software are applied. It includes various research and requirement gathering which help the software product to build. तो सॉफ्टवेयर को डेवलप जब आपने करना है उसमें दो मेजर चीज़ें अगर आप देख सकें इस डायग्राम में, प्रोग्रामिंग और डिज़ाइन की हैं। लेकिन अब प्रोग्रामिंग हमने किस तरह से करनी है और डिज़ाइन हमने किस तरह से बनाना है, ठीक है। सबसे जो मेन चीज़ होती है वो होती है किसी भी सॉफ्टवेयर का इंटरफेस, उसका डिज़ाइन, ठीक है। डिज़ाइन के पीछे फिर वर्केबल स्क्रिप्ट लिखते हैं हम, सोर्स कोड लिखते हैं, उसको हम प्रोग्रामिंग कहते हैं। तो अब सॉफ्टवेयर आप बना रहे हैं, सॉफ्टवेयर को आप डिज़ाइन कर रहे हैं, तो आपने वो सॉफ्टवेयर किस तरह से डिज़ाइन करना है उसके लिए आपको रिक्वायरमेंट गैदर करना होती है। उस गैदरिंग के बाद आप उसका एक स्केच बनाते हैं, उसका एक इंटरफेस बनाते हैं, उसको हम सॉफ्टवेयर डिज़ाइन बोलते हैं, ठीक है। और सॉफ्टवेयर डिज़ाइन बेसिकली जो है वो इन्हिसार कर रहा होता है उन रिक्वायरमेंट्स के ऊपर जो हम गैदर करते हैं, ठीक है जी। अगर हमको रिक्वायरमेंट्स दुरुस्त तरीक़ा से मालूम होंगी तभी हम जब सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन करेंगे हम उस डिज़ाइन में वो तमाम चीज़ें शामिल कर पाएंगे। और जब आप कामयाब तरीक़ा से सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन कर लेते हैं तो उसके बाद हमने उनकी प्रोग्रामिंग करना होती है ऑप्शंस की, उन मेन्यूज़ की, उन बटन्स की जो हम अपने सॉफ्टवेयर के डिज़ाइन में या इंटरफेस में हमने शामिल किए हैं।
उसके बाद बात की जा रही है सॉफ्टवेयर डिज़ाइन की कि ठीक है जी, सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन करने के लिए हमने रिक्वायरमेंट गैदर करना होती है, फिर हम डिज़ाइन कर लेते हैं और डिज़ाइन करने के बाद उसको हम प्रोग्राम कर लेते हैं। ये तो हो गया हमारा सॉफ्टवेयर को डेवलप करना, यानी कि ये चीज़ जो आपको इस डायग्राम में बताई गई कि डेवलप कर रहे हैं तो उसमें आपको डिज़ाइन भी बनाना पड़ेगा और उस डिज़ाइन के हिसाब से प्रोग्रामिंग भी बनाना पड़ेगी। अब यहाँ पे फिर फर्दर वो बात कर रहा है डिज़ाइन पैराडाइम की कि डिज़ाइन पैराडाइम के अंदर आपने क्या करना होता है, डिज़ाइन करना होता है, उस डिज़ाइन की मेंटेनेंस करना होती है, ठीक है, और उसके अलावा आपने प्रोग्रामिंग करना होती है। मतलब कि आपने एक सॉफ्टवेयर बनाया, उसमें आपने कुछ बटन्स लगाए, तो फिर आपको उन बटन्स की प्रोग्रामिंग करना होगी। इसी तरह से अगर आपका कोई उसमें इशू आ जाता है, आप उसमें कोई बटन कम कर देते हैं या कोई ऑप्शन आप जो है वो शामिल नहीं करते, या आपने इजाफ़ी बना लिया था, या आप उसमें कोई और एडिटिंग करते हैं अपने सॉफ्टवेयर के इंटरफेस में, तो ये तमाम चीज़ें जो है वो मेंटेनेंस के अंदर आ जाएंगी। अब जी प्रोग्रामिंग पैराडाइम से क्या मुराद है? प्रोग्रामिंग पैराडाइम से मुराद है कोडिंग करना, यानी कि किसी भी लैंग्वेज के अंदर, सी लैंग्वेज के अंदर आ, या इसके अलावा जावा के अंदर या एनी वन जिस भी प्लेटफॉर्म का यूज़ करके आप सॉफ्टवेयर को बिल्ड करने जा रहे हैं, तो आप कोडिंग जब करते हैं तो आपको किसी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का, हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आना लाजमी होता है। तो this paradigm is related closely to programming aspect, मतलब कि इस प्रोग्रामिंग पैराडाइम का जो मतलब है या जिसका ताल्लुक है वो ताल्लुक है प्रोग्रामिंग के साथ, ठीक है। प्रोग्रामिंग से क्या मुराद है कि आपको कोई लैंग्वेज आनी चाहिए, हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जैसा कि सी या सी प्लस प्लस या जावा या जो पी एच पी है या इस तरह से कोई और आपको लैंग्वेज आनी चाहिए जिस लैंग्वेज का यूज़ करके आप जो है वो सॉफ्टवेयर की कोडिंग कर सकें, और इसको हम प्रोग्रामिंग पैराडाइम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद प्रोग्रामिंग के बाद जब आप कोड लिख लेते हैं तो प्रोग्रामिंग पैराडाइम के अंदर एक और काम आपने करना होता है, उसको हम कहते हैं टेस्टिंग। यानी कि जो कोड आपने लिखा है आप उसको चला के देखते हैं कि क्या ये वर्क कर रहा है, क्या इसमें कोई एरर तो नहीं है, ठीक है जी। इसी तरह से फिर आप करते हैं इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन का मतलब क्या है जी? इंटीग्रेशन का मतलब ये होता है कि आप जो है अगर एक सॉफ्टवेयर को बिल्ड अप कर रहे हो, एक सॉफ्टवेयर को बना रहे हो, तो उसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस होते हैं और हो सकता है वो काफ़ी सारे ऑप्शन या वो काफ़ी सारे जो मेन्यूज़ हैं वो आप अकेले डेवलपर ने ना बनाए हों, बल्कि ग्रुप ऑफ पर्सनस ने बनाए हों। तो जब एक सॉफ्टवेयर के मुख्तलिफ़ हिस्से डिफरेंट पीपल्स बनाते हैं या एक ही पर्सन जब डिफरेंट औकात में, डिफरेंट टाइम्स के अंदर एक सॉफ्टवेयर के डिफरेंट पार्ट्स की कोडिंग करता है, तो एट the end उन तमाम पार्ट्स की कोडिंग को वो आपस में इंटीग्रेट करके शामिल कर देता है उस सॉफ्टवेयर के।